नमस्कार साथियों साथियों मैं मंजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Gajab Haryana में। साथियों, कल एक शर्मनाक हरकत सामने आई है। मैं तो इसको शर्मनाक ही कहूँगा क्योंकि बिना जांच के ही किसी को बदसलूकी से उठा लेना ही शर्मनाक कहलाता है। साथियों, Mandeep punia और धर्मेंद्र जो पत्रकार थे उनको उठा लिया गया था। जैसे ही कुछ सवाल जवाब के बाद धर्मेंद्र को, पत्रकार को छोड़ दिया गया है, जो एक अच्छे लोकल रिपोर्टर है, और जो Mandeep punia है, Mandeep punia को तिहाड़ जेल भेज दिया गया है। उसका गुनाह क्या था, उसका गुनाह मैं आपको बता देता हूँ। उसने जो पत्थरबाजी कर रहे थे, जो सिंघू बॉर्डर पर पत्थरबाजी हुई है या फिर छब्बीस जनवरी पर जो पत्थरबाजी हुई है, उस उन लोगों के नकाबपोश चेहरे उतार दिए थे और उनका चेहरा सामने लेकर आए थे। तो Mandeep punia ने फेसबुक पर लाइव होकर भी उनकी जो प्रोफाइल है वो बताई थी। उनकी पूरी जांच करने के बाद ही उन्होंने खुलासा किया था। लेकिन उस खुलासे के बाद कुछ ऐसे बीजेपी के आरएसएस के लोग आए हैं जिसकी वजह से उसको तिहाड़ जेल भेज दिया गया है। तो साथियों, मैं ऐसा मानता हूं कि अगर सच्चे पत्रकार की यही हालत हुई तो सच्चे पत्रकार नहीं रहेंगे, क्योंकि फिर बिकाऊ मीडिया ही चलेगा। अगर सच्चे पत्रकार की ऐसे ही मौत होती रही, अरेस्ट करते रहे, तिहाड़ जेल में डालते रहे, तो सच्चे पत्रकार नहीं रहेंगे, क्योंकि बिकाऊ मीडिया ज़्यादा हो चुका है, गोदी मीडिया ज़्यादा हो चुका है। साथियों, Mandeep punia के नाम से हैशटैग यानी जो बड़े बड़े चैनल है उस पर भी दिखाया जा रहा है कि Mandeep punia को कैसे अरेस्ट किया गया है, किस वजह से अरेस्ट किया है। और जितने भी किसान हैं, किसानों ने भी धरना लगा दिया है, Mandeep punia के लिए भी आवाज़ उठा रहे हैं। जितने भी Singhu border, Tikri border, Ghazipur border, सभी बॉर्डरों से, डासा बॉर्डर, वहाँ पर भी धरना चलाया जा रहा है कि उसको रिहा करो। तो साथियों, ऐसे अगर पत्रकारों के साथ ऐसा होता रहा तो एक दिन ये पत्रकारिता भी ख़त्म हो जाएगी और सिर्फ बिकाऊ मीडिया चलेगा, क्योंकि जो सच्चाई दिखाता है, सच्चा इंसान है, सच्चा पत्रकार है, उसके खिल उसके साथ ऐसा ही होता है, क्योंकि उसने सच्चाई दिखाई है। हो सकता है उसकी कोई कमी रही हो, लेकिन जांच का विषय है, ऐसे नहीं है कि सीधा तिहाड़ जेल भेजना चाहिए। ये जांच का विषय था, इसमें तो जांच सबसे पहले जांच होनी थी कि जिन लोगों ने पत्थरबाजी की है, तोड़फोड़ की है, वो यही है, आरएसएस के है या बीजेपी के, कोई भी हो, कोई भी हो सकता है। तो इसमें जांच का विषय था, पहले जांच होनी थी, उसके बाद ही उसको उठा सकते थे। लेकिन उन्हों उसने जो प्रोफाइल के माध्यम से प्रोफाइल पिक्चर भी उनकी निकाले, प्रोफाइल जो फेसबुक प्रोफाइल भी निकाले है, तो उन्होंने पूरी जांच के बाद ही वीडियो वायरल किया था और उसके बाद उसको सीधा तिहाड़ जेल भेज दिया गया। साथियों, अगर सच्चे पत्रकार के साथ ऐसा ही होता रहा रहा तो एक दिन ये पत्रकारिता भी ख़त्म हो जाएगी। तो जितने भी यूट्यूबर भाई हैं, जितने भी पत्रकार हैं, जितने पत्रकार साथी हैं, नेशनल मीडिया है, उनसे भी मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूं कि कोई भी गलत उसके खिलाफ न्यूज़ ना डाले, क्योंकि एक आरोप लगाया गया है कि उन, उन्होंने बदसलूकी की है, पुलिस के साथ बदसलूकी की है, हाथापाई की है, लेकिन पत्रकार का ये काम नहीं होता है। वो बिल्कुल ही शांत स्वभाव का होता है। हो सकता है थोड़ा जोश में आकर कोई ऐसा सवाल पूछ ले, लेकिन पत्रकार एक सच्चा शांत मन का होता है। तो साथियों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।